Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, पूरे राजस्थान में जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएं आयोजित होती है उन सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजस्थान कला संस्कृति की क्विज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपनी दोस्तों 48 क्विज है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज दोस्तों अपनी इसमें उनचास नंबर की क्विज है। दोस्तों प्रत्येक क्विज के अंदर आपको 40 प्रश्न दिए जाते हैं जो आपकी प्रतियोगी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। दोस्तों अभी तक अपन ने 1960 प्रश्न हैं वो राजस्थान कला संस्कृति के पढ़ लिए हैं। अगर आपने उन प्रश्नों को नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पे आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान कला संस्कृति क्विज के नाम से, तो आप वहां जाके रोजाना टेस्ट दीजिए और सारी की सारी क्लासें हैं वो जरूर देखें। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न। देखिए, भील किस देवी देवता के चढ़ाई गई केसर का पानी पीकर झूठ नहीं बोलते? तो दोस्तों भील जनजाति के लोग हैं वो केसर का पानी पीकर झूठ नहीं बोलते। तो कौन से देवी देवता के वो के चढ़ाई गई केसर का पानी होता है? तो वो है दोस्तों जिसको अपन ऋषभ देव या कालाजी या केसरिया नाथ जी अपन बोल सकते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए, गरासियों का सबसे बड़ा मेला लगता है तो कहां पर लगता है? तो ये दोस्तों मान खारो का मेला लगता है। कहां पर लगता है? मान खारो का मेला लगता है। और ये कहां पर लगता है? तो ये सिरोही जिले में लगता है गरासियों का सबसे बड़ा मेला। यह आपको इसमें याद रखना है। दोस्तों सिरोही जिले में एक मेला और लगता है सियावा गांव में, जहां पर प्रेम विवाह अधिक होते हैं उस मेले में। ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें तीन नंबर का प्रश्न है, गरासिया जाति में एक ही गोत्र के लोगों की एक छोटी इकाई को क्या कहते हैं? गरासिया जनजाति में एक ही गोत्र के लोगों की एक छोटी इकाई को क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है दोस्तों क्या? तो वो है फालिया कहते हैं उसको। क्या बोलते हैं उसको? फालिया कहते हैं। दोस्तों देखिए, इसमें मैं आपको बताता हूं, जो गरासिया है वो राजस्थान में अधिकतर सिरोही के आबू रोड, पिंडवाड़ा, पाली के बाली, उदयपुर के गोगुंदा क्षेत्र में अधिक निवास करते हैं ये गरासिया। ठीक है, और गरासिया जनजाति के लोग दोस्तों अपने जो पूर्वज वगैरह हैं, ठीक है, उनकी अस्थियों का जो विसर्जन है वो नक्की झील में करते हैं। और नक्की झील कहाँ पर है? तो दोस्तों आप सभी को पता है माउंट आबू में है। ठीक है, देखिए सफेद पशु व मोर को भी ये क्या करते हैं, पवित्र मानते हैं गरासिया जनजाति के लोग। ठीक है, तो इस प्रश्न का right answer C number option हो जाएगा। नेक्स्ट, गरासिया जनजाति से संबंधित नृत्य शैली है, तो कौन सी नृत्य शैली है वो जो गरासियों से संबंधित है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें बिल्कुल सही उत्तर बताना है दोस्तों। देखिए वो है लूर नृत्य, ठीक है, कौन सा? लूर नृत्य। लूर नृत्य है ये दोस्तों गरासियों से संबंधित नृत्य है। आगे देखिए, किस जनजाति में अन्न भंडार की कोठियां सोहरी कहलाती है? कौन सी जनजाति में दोस्तों अन्न भंडार की जो कोठियां हैं वो सोहरी कहलाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों गरासिया जनजाति में, ठीक है। तो इसका right answer C number option. Next है, डामोर कहाँ के मूल निवासी हैं? दोस्तों जो डामोर जनजाति है ये मूलतः कहाँ की निवास है? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मूलतः ये गुजरात के निवासी हैं डामोर जनजाति। देखिए एकमात्र जनजाति जो वनों पर आश्रित नहीं है तो वो है डामोर जनजाति, ठीक है। खेती तथा पशुपालन करते हैं ये डामोर जनजाति। डूंगरपुर जिले में अधिकतर जनसंख्या निवास करती है डामोर जनजाति की, और सीमलवाड़ा पंचायत समिति डूंगरपुर को डामरिया क्षेत्र कहा जाता है, ये भी आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। देखिए डामोर पुरुष भी महिलाओं की भांति गहने पहनते हैं, ये भी आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। तो इसका डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर गुजरात। आगे देखिए, किस तिथि को आदिवासियों का हरिद्वार कहा जाता है? कौन सी तिथि को आदिवासियों का हरिद्वार कहा जाता है? तो वो है मातृकुंडिया चित्तौड़गढ़ को दोस्तों आदिवासियों का हरिद्वार कहा जाता है इस तीर्थ को। आगे देखिए, डामोर जनजाति के गांव की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? डामोर जनजाति के गांव की सबसे छोटी इकाई है वो क्या कहलाती है? तो दोस्तों देखिए क्या कहलाती है, तो ये कहलाती है दोस्तों फला। क्या कहलाती है? फला, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, गरासिया लोगों के, के त्योहार का प्रारंभ कब होता है? गरासिया लोगों के त्योहार का प्रारंभ है वो कब होता है? तो ये होता है दोस्तों आखा तीज पर, ठीक है। आखा तीज को गरासिया लोगों का जो त्योहार है वो प्रारंभ होते हैं। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राज्य में सर्वाधिक व न्यूनतम जन, जनजाति जनसंख्या क्रमशः कहाँ पाई जाती है? राज्य में सर्वाधिक व न्यूनतम जनजाति जनसंख्या क्रमशः कहाँ पाई जाती है? तो ये पाई जाती है दोस्तों कहाँ पर? तो उदयपुर बीकानेर में पाई जाती है। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, उदयपुर बीकानेर। आगे देखिए, डामोर जनजाति सर्वाधिक किस जिले में पाई जाती है? तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था डूंगरपुर जिले में अधिकतर जनसंख्या निवास करती है डामोर जनजाति की, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डूंगरपुर, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें बारह नंबर का प्रश्न है, राजस्थान में किस जिले में सांसी जनजाति के लोग बहुतायत निवास करते हैं? तो यहाँ पे दोस्तों सांसी जनजाति के जो लोग हैं वो अधिकतर कौन से जिले में निवास करते हैं? देखिए सबसे अधिक जनसंख्या भरतपुर जिले में है सांसी जनजाति की, ठीक है। एकमात्र जनजाति जो विधवा विवाह नहीं करती तो वो है सांसी जनजाति। सांसी जनजाति में दो उपजाति होती है, एक होती है दोस्तों बीजा और एक होती है माला। याद रखना, बीजा और माला, ठीक है। और दोस्तों सांसी जनजाति के जो लोग हैं ये बाखर बावजी की कसम खाकर झूठ नहीं बोलते हैं, ये भी आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। बाखर बावजी की कसम खाकर झूठ नहीं बोलते सांसी जनजाति के लोग। और भील जनजाति के जो लोग हैं वो केसरिया नाथ जी की केसर पीकर झूठ नहीं बोलते। और दोस्तों कंजर जाति के जो लोग हैं, ठीक है, ये हाकम राजा का प्याला पीकर झूठे नहीं बोलते, ये आपको इसमें याद रखना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भरतपुर जिले में सर्वाधिक निवास करते हैं सांसी जनजाति के लोग। तेरह नंबर का प्रश्न है, राजस्थान की जनजातियों का घटती हुई आबादी के अनुसार सही क्रम क्या है? राजस्थान की जनजातियों का घटती हुई आबादी क्रम के अनुसार सही क्रम क्या है? तो वो है दोस्तों इसमें भील, मीणा, गरासिया, सहरिया, ठीक है। भील, मीणा, गरासिया, सहरिया, ये आपको इसमें याद रखना है। तो इसका प्रश्न, इस, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान के किस जिले में कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत पाया जाता है? तो देखिए किस जिले में कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत पाया जाता है? तो यह है दोस्तों इसमें बांसवाड़ा में। कहां पर पाया जाता है? बांसवाड़ा में जनजातियों का सर्वाधिक प्रतिशत पाया जाता है, ठीक है। तो इसका right answer B number option हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान का कौन सा पहाड़ी क्षेत्र जनजाति बहुल क्षेत्र है? तो दोस्तों राजस्थान का कौन सा क्षेत्र जनजाति बहुल क्षेत्र है? तो वो है दोस्तों दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, राज्य के किस जिले में अनुसूचित जनजाति की आबादी का अनुपात सर्वाधिक है? तो यहाँ पे देखिए अनुसूचित जनजाति की आबादी का अनुपात है वो सर्वाधिक किस जिले में है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कौन सा? तो वो है बांसवाड़ा और डूंगरपुर में। ए नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। सर्वाधिक प्रतिशत तो किसमें है? बांसवाड़ा में, और सबसे कम है वो है नागौर में, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए, अनुसूचित जातियां व जनजातियां क्रमशः संविधान के किस अनुच्छेद के तहत अधिसूचित की जाती है? अनुसूचित जातियां व अनुसूचित जनजातियां क्रमशः संविधान के किस अनुच्छेद के तहत अधिसूचित अधिसूचित की जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अनुच्छेद 341 से अनुच्छेद 342 तक है। तो इसका राइट आंसर अनुच्छेद 341 और 42, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका। ठीक है, आगे देखिए, सहनाई, नक्कारा व चंग किस तरह के लोक नाट्य का प्रधान साज है? सहनाई, नक्कारा व चंग किस तरह के लोक नाट्य का प्रधान साज है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है तुर्रा कलंगी। ठीक है, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, मेघवालों की रम्मत कहाँ व किसके द्वारा खेली जाती है? मेघवालों की रम्मत कहाँ व किसके द्वारा खेली जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सिरोही में रावलियों द्वारा जो मेघवालों की जो रम्मत है वो खेली जाती है। ठीक है, तो इसका ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, भील शब्द द्रविड़ भाषा के बील का अपभ्रंश है जिसका अर्थ है। तो दोस्तों बील का अर्थ क्या है? तो वो है तीर कमान। क्या है? तीर कमान अर्थ है इसका। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान के किस क्षेत्र में भील जनजाति का आधिक्य है? तो दोस्तों राजस्थान के किस क्षेत्र में भील जनजाति का आधिक्य है? तो वो है दक्षिणी राजस्थान में। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान में जनजातियों की संख्या की दृष्टि से दूसरे स्थान पर है। राजस्थान में जनजातियों की संख्या की दृष्टि से दूसरे स्थान पर है, तो दोस्तों दूसरे स्थान पर भील है। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, भील। आगे देखिए, भीलों के सभी गांवों की पंचायत का मुखिया क्या कहलाता है? भीलों के सभी गांवों की पंचायत का मुखिया क्या कहलाता है? तो दोस्तों ये कहलाता है गमेती। क्या कहलाता है? गमेती। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भीलों के घर क्या कहलाते हैं? तो दोस्तों भीलों के घर हैं वो क्या कहलाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है टापरा या कू। टापरा या कू ये दोस्तों भीलों को घर, भीलों के जो घर होते हैं उनको कहते हैं। ठीक है, और दोस्तों राजस्थान की सबसे प्राचीन जनजाति है वो भी दोस्तों इसमें कौन सी है? तो वो है भील। ठीक है, और उदयपुर जिले में अधिक निवास करते हैं। ठीक है, इनके घर को दोस्तों टापरा, मोहल्ले को फला, गांव को पाल, गांव का मुखिया पालवी या तदवी। ठीक है, और पूरी भील जनजाति का मुखिया है वो गमेती कहलाता है, और इनका कुल देवता है वो है टोटम। ठीक है, पेड़ पौधों को टोटम का प्रतीक मानते हैं, ये भी आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, और इस जनजाति में जो बाल विवाह है वो बिल्कुल भी नहीं होता। और विवाह के समय दूल्हा ससुराल में बराड़ी मात, बराड़ी माता का चित्र बनाता है जो विवाह की देवी होती है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर टापरा याकू, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, किस इतिहासकार ने भीलों को वनपुत्र कहा था? तो भीलों को वनपुत्र है वो दोस्तों किसने कहा था? तो ये कहा था कर्नल जेम्स टोड ने, जिसको घोड़े वाला बाबा के नाम से भी जानते हैं। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति के प्रतिशत के आधार पर राज्य का देश में कौन सा स्थान है? कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति के प्रतिशत के आधार पर राज्य का देश में कौन सा स्थान है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है तेरहवां स्थान है। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, तेरहवां स्थान। आगे देखिए, किस जनजाति की मेवाड़ राज्य के प्रति त्याग व स्वामी भक्त की भावना के कारण ही देखिए एम्बलेम ऑफ मेवाड़ में उस जनजाति के राजा का चित्र भी अंकित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें भील जनजाति। ठीक है, डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें देखिए आपने पुंजा भील का नाम तो सुना ही होगा मेवाड़ में। आगे देखिए, सहरिया समुदाय की पंचायत के मुख्यतः कितने स्तर होते हैं? ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। सहरिया समुदाय, ठीक है, सहरिया समुदाय की पंचायत के मुख्यतः कितने स्तर होते हैं? तो दोस्तों तीन स्तर होते हैं। ठीक है, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। कौन कौन से? तो देखिए पंचायत तीन प्रकार की होती है सहरिया जनजाति में। एक तो होती है पंचताई, यानी कि पांच गांवों की पंचायत को क्या बोलते हैं? पंचताई। दूसरी है एक दसिया, यानी कि ग्यारह गांवों की पंचायत एक साथ होती है तो उसको बोलते हैं एक दसिया। ठीक है, और तीसरी है चौरासी, तो वो होती है दोस्तों चौरासी गांव की पंचायत। ठीक है, तो यानी कि दोस्तों तीन प्रकार की पंचायत होती है। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, पंचताई, एक दसिया, चौरासी। आगे देखिए, सहरिया जनजाति की बस्ती और इनका मुखिया क्रमशः क्या कहलाते हैं? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, सहरिया जनजाति की जो बस्ती है ये दोस्तों क्या कहलाती है? सहराना। और इनका जो मुखिया है वो पटेल कहलाता है। क्या कहलाता है? पटेल। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। देखिए ये पेड़ों पर घना घर बनाकर रहते हैं और उसको कहते हैं गोपना, टोपा, कोरवा। ठीक है, ये आपको तीनों नाम याद रखने हैं, गोपना, टोपा, कोरवा। ठीक है, और दोस्तों सहरिया जनजाति के लोग हैं वो श्राद्ध नहीं करते, महिलाएं टैटू बनवाती है लेकिन पुरुष टैटू नहीं बनवा सकते। ठीक है, दहेज प्रथा भी नहीं है, महिलाएं घर में घूंघट करती है, बाहर घूंघट नहीं करती महिलाएं। ठीक है, तो ये है दोस्तों सहरिया जनजाति में। ठीक है, और कहाँ निवास करती है? तो बारह जिले में किशनगंज और शाहबाज दो ऐसे जिले हैं सॉरी दो ऐसे तहसीलें हैं वहाँ पर ये निवास करती है। और भारत सरकार ने सहरिया जनजाति को आदिम जनजाति का दर्जा दे रखा है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। राजस्थान की एकमात्र आदिम जनजाति है वो सहरिया ही है, ठीक है। इस प्रश्न का right answer C number option हो जाएगा। नेक्स्ट है, जन्म के समय एक आयोजन, जन्म के समय एक आयोजन जिसमें पूजा के लिए गांव के कुएं पर एक शोभा यात्रा ले जाई जाती है, उसको क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसको बोलते हैं क्या, जलवा समारोह है, ठीक है। जलवा नहीं करते छोटे बच्चे का तो वो ही, ठीक है, तो जलवा समारोह है। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, मोताना प्रथा के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? मोताना प्रथा के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, किसी व्यक्ति की संदिग्ध मृत्यु पर मृत्यु के बदले दूसरे को मौत के घाट उतारना, ये दोस्तों इसमें गलत है, ठीक है। इसमें देखिए, इस प्रश्न को आपको क्या करना है कि कौन सा कथन सही है वो अपने को इसमें बताना है। तो मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ कौन सा कथन इसमें नहीं है, ये मिसप्रिंट है, ठीक है। कौन सा कथन सही है वो बताना है। किसी व्यक्ति की संदिग्ध मृत्यु होने पर मृत्यु स्थान के स्वामी से हर्जाना वसूलना, ये दोस्तों मोताना प्रथा है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, राज्य में अनुसूचित जनजातियों में लिंगानुपात की वर्तमान स्थिति क्या है? राज्य में अनुसूचित जनजातियों में लिंगानुपात की वर्तमान स्थिति क्या है जनगणना 2011 के अनुसार? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों 948, ठीक है। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सहरिया विकास कार्यक्रम किस जिले से संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों बारह जिले से संबंधित। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। सहरिया जनजाति है, ये बारह जिले में ही निवास करती है अधिकतर, ठीक है, किशनगंज और शाहबाज क्षेत्र में। आगे देखिए, भीलों में किस संप्रदाय की मान्यता है? तो भीलों में किस संप्रदाय की मान्यता है? वो वो है उंदरिया पंथ है। उंदरिया पंथ की दोस्तों मान्यता है भीलों में। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भीलों में प्रचलित सह पलायन प्रथा का एक अन्य नाम क्या है? भीलों में प्रचलित सह पलायन प्रथा का एक अन्य नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मारवाड़ी। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस दिन मीणा लोग शस्त्रों की पूजा नहीं करते? तो मीणा जनजाति के जो लोग हैं वो किस दिन शस्त्रों की पूजा नहीं करते? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है गोवर्धन पूजा के दिन शस्त्रों की पूजा नहीं करते, ठीक है, यानी कि सॉरी शस्त्रों का प्रयोग है वो नहीं करते। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गरासिया समाज में सामूहिक कृषि का रूप क्या है? गरासिया समाज में सामूहिक कृषि का रूप क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है हारी भावरी। हारी भावरी, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गरासियों में प्रचलित किस विवाह में विवाह खर्च बचाने के उद्देश्य से वधू को वर के घर छोड़ देते हैं? गरासियों में प्रचलित किस विवाह में विवाह खर्च बचाने के उद्देश्य से वधू को वर के घर छोड़ देते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मेलबो विवाह है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गरासिया जनजाति व्यक्ति की मृत्यु पर किस स्मारक का निर्माण करती है, उसे क्या कहते हैं? गरासिया जनजाति व्यक्ति की मृत्यु पर किस सॉरी जिस स्मारक का निर्माण करती है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं दोस्तों हुर्रे। क्या कहते हैं? हुर्रे। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान की सबसे प्राचीन जनजाति कौन सी है? तो राजस्थान की सबसे प्राचीन जनजाति है वो है दोस्तों भील। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको जो टॉप 40 प्रश्न करवाए हैं, ठीक है, और आज अपनी 49 नंबर की जो क्विज है वो समाप्त हो चुकी है। कल अपनी 50 नंबर की क्विज आएगी और अपने कल 2000 प्रश्न है वो कंप्लीट हो जाएंगे। दोस्तों अगर आपने इन प्रश्नों को नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान कला संस्कृति क्विज के नाम से, तो आप वहाँ जाके सारी की सारी क्लासें हैं वो ज़रूर देखें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।